व्यवस्ता विवरन अध्याय दो तब उस आग्या के अनुसार जो यहवा ने मुझको दी थी हमने घूमकर कुछ किया और लाल समुदर के मार्ग के जंगल की ओर चले और बहुत दिन तक सेर पहाड के बाहर-बाहर चलते रहे तब यहवा ने मुझे कहा तुम लोगों को इस पहाड के बाहर-बाहर चलते हुए बहुत दिन बीद गए अब घूमकर उत्तर के ओर चलो और तु प्रजा के लोगों को मेरी यहाग्या सुना कि तुम सेर के निवासी अपने भाई एसावियों के सिवान के पास होकर जाने पर हो और वे तुम से डर जाएगे इसलिए तुम बहुत चौकस रहो उन्हें न छेड़ना क्योंकि उनके देश में से मैं तुम्हें पाव धरने का ठोर तक न दूँगा इस कारण कि मैंने सेर परवत एसावियों के अधिकार में कर दिया है तुम उनसे भोजन रुपए से मूल लेकर खा सकोगे और रुपएा देकर कुओं से पानी भरके पी सकोंगे क्योंकि तुम्हारा परमिश्वर यहोवा तुम्हारे हाथों के सब कामों के विशय तुम्हें आशिश देता है इस भारी जंगल में तुम्हारा चलना फिरना वह जानता है इन चालिस वर्षों में तुम्हारा परमिश्वर यहोवा तुम्हारे संग संग है और तुमको यो हम सेईर निवासी और अपने भाई एसावियों के पास से होकर अराब के मारग और एलत और एस्योन गेबेर को पीछे छोड़ कर चले। फिर हम मुड कर मुआप के जंगल के मारग से होकर चले। और यहवा ने मुझसे कहा मुआपियों को नसताना और नलढाई छेड़ना क्योंकि मैं उनके देश में से कुछ भी तेरे अधिकार में न कर दूँगा। क्योंकि मैंने आर को लोतियों के अधिकार में किया है अगले दिनों में वहाँ एमी लोग बसे हुए थे जो अनाकियों के समान बलवंत और लंबे-लंबे और गिंती में बहुत थे और अनाकियों की नाई वे भी रपाई गीने जाते थे परंतु मुआ भी उन्हें एमी कहते हैं और अगले दिनों में सेईर में होरी लोग बसे हुए थे परंतु एसावियों ने उनको उस तेश से निकाल दिया और अपने सामने से नाश करके उनके स्थान पर आप बसके जैसे की इस्राइलियों ने परमेशर यहोवा के दिये हुए अपने अधिकार के देश में किया अब तुम कूच करके जेरेद नदी के पार जाओ तब हम जेरेद नदी के पार आए और हमारे कादेश बरने को छोड़ने से लेकर जेरेद नदी पर होने तक 38 वर्ष बीद ग और जब तक वे नाश न हुए तब तक यहोवा का हाथ उन्हें च्छावनी में से मिटा डालने के लिए उनके विरुद्धर बढ़ा ही रहा जब सब युद्धा मरते मरते लोगों के बीच में से नाश हो गए तब यहोवा ने मुझ से कहा अब मुआप के सिवाने अर्था आर को पार कर और जब तू अमोनियों के सामने जाकर उनके निकट पहुचे तब उनको न सताना और न छेड़ना क्योंकि मैं अमोनियों के देश में से कुछ भी तेरे अधिकार में न करूँगा क्योंकि मैंने उसे लुसियों के अधिकार में कर दिया है वह देश भी रपाईों का गीना जाता था क्योंकि अगले दिनों में रपाई जिन्हें अम्मोनी जमचुमी कहते थे वे वहां रहते थे वे भी अनाकियों के समान बल्वंत और लंबे-लंबे और गिंती में बहुत थे परंतु यहवा ने उनको अम्मोनीों के सामने से नाश कर डाला और उन्होंने उनको उस देश से निकाल दिया और उनके स्थान पर आप रहने लगे जैसे कि उसने सेर के निवासी एसावियों के सामने से होरियों को नाश किया और उन्होंने उनको उस तेश से निकाल दिया और आज तक उनके स्थान पर वे आप निवास करते हैं वैसा ही अवियों को जो अज्जानगर तक गाओं में बसे हुए थे उनको कप्तोरियों ने जो कप्तोर से निकलते थे नाश किया और उनके स्थान पर आप रहने लगे अब तुम लोग उठकर कूच करो और अरनोन के नाले के पास चलो सुन मैं देश समेट हेशपून के राजा एमोरी सिहोन को तेरे हाथ में कर देता हूँ इसलिए उस देश को अपने अधिकार में लेना आरंभ करो और उस राजा से युद्ध छेड़ दो और जितने लोग धर्ती पर रहते हैं उन सभों के मन में मैं आज ही के दिन तेरे कार अगन दर और थरतराहट समवाने लगूंगा वे तेरा समाचार पाकर तेरे डर के मारे कापेंगे और पीडित होंगे और मैंने कदे मोत नाम जंगल से हिश्पून के राजा सिहोन के पास मेल की बाते कहन को दूद भेजे कि तुझे मुझे अपने देश में से होकर चाने द मैं राजपत पर चला जाऊंगा और दहिने और बाए हाथ न मुड़ूंगा तू रुपया लेकर मेरे हाथ भोजनवस्चु देना कि मैं खाऊ और पानी भी रुपया लेकर मुझे को देना कि मैं पिऊंगा। केवल मुझे पाव पाव चलने जाने दे। मैं यर्दन पार होकर उस देश में पहुचेंगा जो हमारा परमिश्वर यहोवा हमें देता है। परंतु हेशपोन के राजा सिहोन ने हमको अपने देश में से होकर चलने न दिया। क्योंकि तुम्हारे परमिश्वर यहोवा ने उसका चित तक कठोर और उसका मन हठीला कर इसलिए कि उनको उसको तुमारे हाथ में कर दे जैसा कि आज प्रगठ है और यहवा ने मुझसे कहा सुन मैं देश समेद सिहोन को तेरे वश में कर देता हूं उस देश को अपने अधिकार में लेना आरम भकर तब सिहोन अपनी सारी सेना समेद निकलाया और हमारा सामना करके युद्ध करने को यहस तक चड़ाया और हमारे परमिश्वर यहोवा ने उसको हमारे द्वारा हरा दिया और हमने उसको पुत्रों और सारी सेना समेद मार डाला और उसी समय हमने उसके सारे नगर ले लिये और एक-एक बसे हुए नगर का स्त्रियों और बालबच्यों यहां तक सत्यानाश किया कि कोई न छुटा परंतु पश्यों को हमने अपना कर लिया और उस नगरों की भी लूट भी हमने ले ली जिनको हमने जीत लिया था अरनोन के नाले के छोरवाले अरोएर नगर से लेकर और उस नाले में के नगर से लेकर गिलात तक कोई नगर ऐसा उचा न रहा जो हमारे सामने ठर सकता था क्योंकि हमारे परमिश्वर यहवा ने सभों को हमारे वश में कर दिया परंतु हम अम्मोनियों के देश के निकट बरन यब्बोक नगी के उस पार जितना देश है और पहाडी देश के नगर जहां जहां जाने से हमारे परमिश्वर यहवा ने हमको मना किया था वहां हम नह के